दूस्तो इस वीडियो में जीवन बनाने के लिए सुन्दर सुन्दर जनकारी पांच गो मिलेगी आपको जिन्दगी जो है बना करके हमेसा के लिए टू टेंच रखेगी तो चलिए कमाल के वीडियो को सुरू करते हैं अब ही बेग और टाइम नश्ट किये हुए सवाल नमबर एक कमजूर लोगों को कौन सा चीज खाने से कमजूरी दूर हो जाती है और सिहत बन जाता है एक से दो महीने में दोस्तों इसका सही अंसर है दूध और होर्लिक्स एक महीना खाने से सिहत तुरंत बन जाता है अस्थामा वाले को गाय का दूध में नहीं खाना है भैंस का दूध में खाना है होर्लिक्स दूध और जिन लोगों को अस्थामा की बिमारी है सांस फुल थे उनको भैंस का सबस्क्राइब करें दोस्तों इसका सही अंसर है कंप्यूटर या लिफटप पर जो लुग बैट करके काम करते हैं उनको पीट में गैस की बीमारी पकर लेता है तो उनको दोस्तों सुबह के समय में साम के समय में जरूर तहलना चाहिए इसलिए काम धंधा बनाया गया है काम करने के लिए सिहत बनाने के लिए कामकार जरूर करना चाहिए दोस्तों सिहत अच्छा रखने के लिए सवाल नमबर तीन पानी कौम पिने से कौन बीमारी पकर लेता है सरी मे गय की बीमारी पकर लेती है इसलिए दोस्तों पानी कम नहीं पीना चाहिए ठंदीयों के मौसम में सुशूंग पानी रात के समय में पीना चाहिए और गड़ मadores में थंदा पानी पीना चाहिए जो जब मौसाम हो ऐसा काम जरूर करना चाहिए दोस्तों सवाल नमबर चार पपीता की दूध लगाने से कोन बीमारी मीटी जाती है हम लोगों के सरीर से दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें दोस्तों इसका सही अंसर है पपीता की दूध लगाने से दिनाय बीमारी एक होती है कंदा कोहरा दही बैगन मचली खाने से जो होती है वो बीमारी जो है मीटी जाती है दूध लगाने से लेकिन कांदा कोहरा बैगोन नहीं खाना है, मिठा चेनी नहीं खाना है तो छुट जाएगी सवाल नमबर पांच, बजार की सबजी क्यों हानी करने लगता है हम लोगों के सरीर में दोस्तों नहीं जानते हैं तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब तुरंद करें दोस्तों इसका सही अंसर है, जो लोग धोक और नहीं बनाते हैं सबजी इसलिए जो हैहनानी करने लगता है, उस पे दावा छिरकाव होती है तो उसके परदूसन से एक खाजर बीमारी हम लोग के सरीर में उत्वन हो जाती है इसलिए उबाल करके पानी फ्याक करके बनाएं तो अवर सुन्दर है दोस्तों दोस्तों ये वीडियो कैसी लेगी कमेंट ज़रू करें थेंगी दोस्तों